ये यूनिट है तो इसमें अगर ये हम डायफर डालते हैं इसका कॉइल, अगर इसके तार उल्टे हो जाएँ तो क्या होगा और कैसे पता करें कि इनमें सीधा कौन सा है उल्टा कौन सा है। तो hi friends, welcome to my YouTube channel DjDk Star official. और आज बात करूंगा driver unit की। जैसा कि ये यूनिट है, अगर इसके तार उल्टे या सीधे, माइनस या प्लस अगर बदल जाएं और तो मतलब क्या फ़र्क पड़ सकता है हमारी आवाज़ पर, ठीक है। तो इसी के बारे में बात करूंगा। स्पीकर के माइनस प्लस जो होते हैं उसमें काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। तो पहले हम आपको स्पीकर दिखा देते हैं, इसके लिए अभी दिखाएंगे आपको। हमारा 500 वाट स्पीकर है, डबल मैग्नेट, ठीक है, डीजे साउंड का। तो आपको हम बताएं, अगर इसके तार उल्टे हो जाएं तो ये बेस नहीं देगा, ठीक है। इसके तार अगर उल्टे हो जाएं तो बेस नहीं देगा, आवाज़ में क्वालिटी नहीं आएगी। आवाज़ अगर एक कॉलम में दो स्पीकर लगे हैं और एक के तार उल्टे हैं, एक के तार सीधे हैं, तो मतलब आपका स्पीकर बेस नहीं देगा और आवाज़ ही आवाज़ देगा। तो अब बात कर लेते हैं अपने यूनिट की। तो ये यूनिट है, तो इसमें अगर ये हम डायफर डालते हैं इसका कॉइल, अगर इसके तार उल्टे हो जाएं तो क्या होगा और कैसे पता करें कि इनमें सीधा कौन सा है उल्टा कौन सा है, ठीक है। तो इसमें आपको पता नहीं होगा। आप जब भी मार्केट जाते होगे तो मार्केट से ये ले आए कॉइल, आठ दस रुपए की मिलती है और आपने डाल ली। आपको ये नहीं पता है कि मतलब उल्टा कौन सा है सीधा कौन सा है। कुछ भाई कंफ्यूज हैं कि amplifier में उल्टा सीधा कौन सा होता है भाई। ये हॉर्न वाले amplifier में या मतलब स्पीकर चलाते हो उस amplifier में कॉम लिखा हुआ है, सी ओ एम, कॉम, ठीक है। तो ये माइनस होता है हर amplifier में। ऑल amplifier की बात कर रहा हूँ, सब amplifier कर रहा हूँ, ए टू जेड amplifier की, ठीक है, छोटे से लेकर बड़े तक सब में ये ग्राउंड होता है, ठीक है। तो ये माइनस होता है जो देखो कॉम होता है, और जो two ohm, four ohm, eight ohm ये प्लस में आते हैं। तो आपको जो लाल कलर का तार होता है हमारे स्पीकर का, ये two ohm, four ohm, eight ohm पर मतलब लगाने हैं, ठीक है। तो ऐसे मतलब आप, अ, हॉर्न वाले amplifier पे स्पीकर चलाएं जिससे मतलब तार उल्टे ना हों। उल्टे हो जाएंगे तो भाई आपका स्पीकर बेस नहीं देगा और अच्छा मतलब धमाका नहीं करेगा, और जो धमाका होगा, पंच होगा, वो टूट जाएगा और अच्छा नहीं लगेगा उस पर। तो आप जब भी लगाएं तो स्पीकर के तार सीधे ही लगाएं। और बात करते हैं अपने यूनिट की। जो यूनिट के तार अगर उल्टे हो जाएं अगर amplifier से, तो क्या हमारा फ़र्क पड़ता है यूनिट पर। एक भाई का कमेंट आया था और पूछ रहे थे कि भाई अगर यूनिट के तार हम पता करें कि कैसे मतलब उल्टे या सीधे होते हैं तो कैसे पता करें यूनिट में उल्टा और सीधा होता है या नहीं। तो मैं आपको बताता हूँ, ए टू जेड स्पीकर पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ और अब फिर वीडियो में बता रहा हूँ, छोटे से लेकर कितना भी बड़ा स्पीकर हो, ठीक है, कोई सी मतलब कितने भी इंची का हो, ए टू जेड, ठीक है, ऑल इंडिया में या विदेश में भी जो स्पीकर कोई बना है, ठीक है, कोई सा स्पीकर ले लो ए टू जेड, सब में माइनस प्लस होता है और माइनस प्लस चेंज हो जाए तो बेस ख़त्म हो जाती है, बेस नहीं देता है स्पीकर, फिर आवाज़ देता है। आवाज़ जितनी ले सकते हो आवाज़ देगा, चचराने पर पराने की आवाज़ ज़्यादा खोलने पर आ सकती है और ख़राब भी हो जाएगा स्पीकर, ऐसा भी होता है। तो, तो आप सोच रहे होंगे यूनिट के तार उल्टे सीधे होते हैं या नहीं, तो ये जो मतलब कॉयल है यूनिट का, भाई इसके भी उल्टे सीधे तार हैं, ठीक है, तो इसके भी उल्टे सीधे तार हैं और आप घबराओ मत, आप जब यूनिट में लगाते हो, ठीक है, तो आप कितने भी यूनिट लगा दो, कोई से की उल्टे सीधे तार अगर हो जाएंगे, ठीक है, तो आपका आवाज़ ही आवाज़ देगा, इसमें बेस की ज़रूरत है ही नहीं। तो आप बेखटक रहो, कोई दिक्कत नहीं है। आपके जो यूनिट लगा रहे हो कैसा भी लगा दो, होते ज़रूर हैं माइनस प्लस, फ़िलहाल उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको आवाज़ बराबर ही मिलेगी, ठीक है, आपको आवाज़ बराबर देगा यूनिट आवाज़, चाहे उल्टे हों चाहे सीधे हों, क्योंकि ये आवाज़ के लिए बना है, ठीक है, और स्पीकर जो है हमारा वो बेस के लिए बना है, ठीक है, तो ये आवाज़ ही आवाज़ देगा और वो बेस देगा, ठीक है, तो इसमें हमें बेस की आवश्यकता नहीं है और स्पीकर में हमें बेस की आवश्यकता है, तो उसके हमें देख के लगाने चाहिए और इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप बेखटक हो जाइए। आप कमेंट करते हो बार बार कि भाई यूनिट के कैसे सीधे तार लगाएं, यूनिट के कैसे सीधे तार लगाएं, तो आप बेखटक रहो, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि डीजे जब हम बजाते हैं, चार स्पीकर हमने लगा दिए तो चारों स्पीकर के तार सीधे होना चाहिए, तभी चारों स्पीकर का मतलब पंच में दम होगी और बेस निकालेंगे, ठीक है। चार स्पीकर अगर चार कॉलम लगा रहे हो तो, अगर चार यूनिट लगा रहे हो तो आप बेखटक रहो, इसमें बेस की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और आप कैसे भी तार लगाओ, यूनिट आपका आवाज़ देगा, ठीक। तो और एक भाई को कमेंट था कि भाई मेरे यूनिट की आवाज़ हॉर्न की दूर नहीं जाती, क्या करूं? तो आप बेखटक रहो, आप ओरिजिनल कॉपर की डोरी चलाओ और जो एल्युमिनियम का तार होता है सफ़ेद वाला और जो कई ब्रांड आ रहे हैं ये मत चलाओ। आपका थर्ड क्वालिटी का हॉर्न हो चाहे और थर्ड क्वालिटी का ये हो amplifier, और आप अगर कॉपर पे चला रहे हो तो आपका ऑटोमेटिकली ही आवाज़ आपकी जाएगी, क्योंकि आप कोई डोरी और चलाते हो तार तो वो बीच में करंट पी जाती है, कोई सा amplifier हो, ठीक है। तो जो यूनिट है हॉर्न है हमारा, वहाँ तक करंट पूरा पहुँच नहीं पाता है, इसलिए हॉर्न हमारा फुल आवाज़ नहीं देता है। और जो कॉपर की तार है वो फुल करंट देती है उसकी वजह से आपको मतलब आवाज़ ज़्यादा सुनने को मिलेगी हॉर्न की। और कोई बात है तो कमेंट बॉक्स में बताएं, और कैसा लगा वीडियो वो भी कमेंट में बताएं। वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक में पेज को फॉलो कर लें। मिलता हूँ अगले वीडियो में।